चुका है।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का गोरखपुर दौरा है, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। दौरे के तीसरे दिन आज पूजा अर्चना करेंगे। पूजा के बाद गौ सेवा करेंगे सीएम योगी, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। जनता दर्शन कार्यक्रम में लोगों की फरियाद सुनेंगे। गोरक्षनाथ मंदिर में लगाएंगे सीएम जनता दर्शन। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का गोरखपुर दौरा है, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। दौरे के तीसरे दिन आज पूजा अर्चना करेंगे सीएम। पूजा के बाद गौ सेवा करेंगे सीएम योगी। जनता दर्शन कार्यक्रम में लोगों की फरियाद सुनेंगे। गोरक्षनाथ मंदिर में लगाएंगे सीएम जनता दर्शन, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। इस खबर पर हमारे संवाददाता विवांशु हमसे जुड़ेंगे। विवांशु, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का गोरखपुर दौरे पर है सीएम योगी, क्या कुछ खास कार्यक्रम होंगे आज उनके?
जी मयूरी, आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपने 3 दिवसीय दौरे पर आज तीसरे दिन गोरखपुर में रहेंगे। आपको बताएं कि आज सुबह मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ गोरखनाथ मंदिर में पूजा अर्चना करेंगे।
जी।
साथ ही आपको बताएं कि सूबे के मुख्यमंत्री के दायित्व के साथ साथ वो गोरखपुर के गोरखनाथ मंदिर के महंत हैं, तो अपने इस जो रोल है उस दायित्व को भी पूरा करने में योगी आदित्यनाथ कहीं पीछे नहीं रहते हैं।
जी।
आपको बताएं कि पूजा अर्चना के बाद वो जनता दरबार में बैठेंगे, फरियादियों की समस्याओं को सुनेंगे। अगर बात करें तो खासकर पूर्वांचल के तमाम फरियादी गोरखपुर के अंदर में अपनी समस्याओं को लेकर जाते हैं और सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ उनका अधिकारियों के साथ वहां मौजूद रहते हैं और उनकी समस्याओं का निदान दिलाने का काम करते हैं। अगर बात की जाए मयूरी, तो प्रदेश की राजधानी लखनऊ में सीएम के आवास पे भी जनता दरबार लगाई जाती है।
जी।
वहीं आपको बताएं कि मिनी कैपिटल यानी कि उत्तर प्रदेश का मिनी कैपिटल कहे जाने वाले आज के समय गोरखपुर में भी योगी आदित्यनाथ अपनी जनता दरबार लगाएंगे, जिसमें साफ तौर से तमाम फरियादियों को कहीं ना कहीं उनको समस्याओं से निदान मिलेगा।
जी।
आमतौर पे देखा जाता है कि जो पूर्वांचल के खासकर गोरखपुर, कुशीनगर, बलिया, बनारस, आजमगढ़, ये सभी क्षेत्रों के लोग मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मिलने और अपनी समस्याओं को उनके तक पहुंचाकर और निदान पाने को लेकर वो गोरखपुर मंदिर पहुंचा करते हैं।
जी।
और आपको बताएं कि मुख्यमंत्री फरियादियों को सुनने के बाद गोरखपुर मंदिर में जो गौशाला है उसमें गौ पूजा करेंगे। साथ ही साथ वहां उनकी अगर बात करें तो गोरखपुर मंदिर में तमाम गायों के नाम भी हैं, वहां नंदी बैल भी है, तो उनसे भी उनके बीच भी जाएंगे और उनके हालचाल जानेंगे।
जी।
जो उनको उनकी देखभाल करने वाले लोग हैं उनसे भी, जो तमाम गौशाला में गाय हैं और अगर बात करें तो तमाम जो जानवर हैं उनको वो कहीं ना कहीं उनकी भी देखरेख करेंगे और गौ पूजा करेंगे।
सीएम योगी गोरखनाथ में आज तमाम कार्यक्रम करेंगे। गोरखपुर में उनका कब तक गोरखपुर में रुकेंगे सीएम योगी, आगे का क्या कुछ शेड्यूल होगा विवांशु?
जी, मिली जानकारी के अनुसार जो सीएम का शेड्यूल है उसके मुताबिक गोरखपुर में आज वो देर शाम प्रस्थान करेंगे।
जी
आपको बताएं कि अगर बात करें तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अगर देखें तो हाल फिलहाल में लंबे शेड्यूल के बाद वो गोरखपुर पहुंचे हैं और बात करें तो अपने 3 दिवसीय दौरों के दौरान उन्होंने विभिन्न जगहों का भ्रमण किया, तमाम लोगों से मिले, पार्टी के पदाधिकारियों से मिले, मंदिर के तमाम जो महंत हैं उनके अलावा उनसे मिलकर मंदिर के कार्यक्रमों के बारे में जाने और आज देर शाम तक योगी आदित्यनाथ अपने 5 कालिदास आवास पर पहुंचेंगे।
जी
आपको बताएं कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जब गोरखपुर जाते हैं तो तमाम पदाधिकारी और तमाम फरियादी उनसे मिलने के लिए ताता के
जी जी
लंबी संख्या में वो मंदिर पहुंचते हैं। और बात करें तो जो तमाम फरियादी हैं वो गोरखपुर मंदिर के अंदर में प्रांगण में कहीं ना कहीं तांता लगा हुआ दिखता है। मगर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हर एक व्यक्ति, हर एक फरियादी से मिलकर अगर बात करें तो उनके साथ तमाम अधिकारी भी होते हैं और वो जो तमाम उनकी दिक्कतें होते हैं फरियादियों की, उनकी समस्याओं को मौके पर ही अधिकारियों के समक्ष रखकर निदान दिलाने का काम करते हैं। कहीं ना कहीं देखा जाए तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ राजधानी लखनऊ के अलावा गोरखपुर में जनता दरबार लगाते हैं, जिससे साफ है कि पूर्वांचल और आस पड़ोस के जो जिले हैं उनके वहां के फरियादी अपनी समस्याओं को लेकर पहुंचते हैं और योगी आदित्यनाथ उसे अपनी संज्ञान में लेते हैं और अधिकारी और तमाम दिशा निर्देश दिया करते हैं।
जी जी धन्यवाद विवांशु तमाम जानकारियों के लिए। विधानसभा सत्र से पहले विधानमंडल दल की बैठक होगी। लखनऊ से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। विधानसभा सत्र से पहले सपा ने बैठक बुलाई। सपा के पार्टी दफ्तर 1:30 बजे बैठक होगी। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। सपा के पार्टी दफ्तर में ये बैठक होगी। विधानसभा सत्र में सरकार को घेरने पर मंथन होगा। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, samajwadiparty के सभी विधायक बैठक में शामिल होंगे। सपा अध्यक्ष akhileshyadav की अध्यक्षता में बैठक होगी। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। विधानसभा सत्र से पहले विधानमंडल दल की बैठक होगी। लखनऊ से आपको खबर बता रहे हैं। विधानसभा सत्र से पहले सपा ने बड़ी बैठक बुलाई है।
सपा के पार्टी दफ्तर में 1:30 बजे ये बैठक होगी। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। इस खबर पर हमारे संवाददाता विवांशु से जुड़ेंगे। विवांशु, विधानसभा सत्र से पहले विधान दल की बैठक होगी, कितनी महत्वपूर्ण ये बैठक होने वाली है?
जी मयूरी, आपको बताया कि कल से विधानसभा का उत्तर प्रदेश का बजट सत्र शुरू होगा।
जी
उससे ठीक पहले samajwadiparty जो तत्कालीन पार्टी है, जो सत्ता में है, यानी कि भारतीय जनता पार्टी को घेरने के लिए विधानमंडल की एक बैठक करेगी। आपको बताया कि 1:30 बजे पार्टी कार्यालय पर यानी कि samajwadiparty के प्रदेश मुख्यालय पर ये बैठक होगी। इस बैठक में ये दिशा निर्देश दिए जाएंगे कि हम किन मुद्दों को लेकर सरकार को घेरने का और सवाल पूछने का काम करेंगे।
जी
आपको बताएं मयूरी कि 1:30 बजे samajwadiparty के दफ्तर में नेता प्रतिपक्ष akhileshyadav की अगुवाई में ये बैठक होगी। इस बार का विधानसभा सत्र काफी दिलचस्प होगा क्योंकि akhileshyadav के साथ उनके चाचा शिवपाल यादव उनकी बगल की सीट पर बैठे हुए नजर आएंगे।
जी
वहीं अगर बात करें तो ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट और बात करें तो कानपुर देहात में हुए घटना को लेकर कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश की विपक्ष की सरकार यानी कि samajwadiparty की जो कोलिजन है वो कहीं ना कहीं सरकार को घेरते हुए नजर आएगी। हाल फिलहाल में अगर देखें तो रामचरितमानस को लेकर उत्तर प्रदेश में काफी सियासी घमासान देखने को मिला और माना यह जा रहा है कि इस बार की सदन की कार्रवाई में samajwadiparty के नेता तमाम मुद्दों को लेकर विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना को तमाम प्रस्ताव देंगे।
जी
और बात करें तो ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट में जो अभी फिलहाल में विपक्ष दल है यानी कि samajwadiparty है, वो GIS 23 को लेकर कुछ अहम मुद्दों पर बात कर सकता है। आपको बताया कि इस विधानसभा की कार्रवाई से पहले आज विधानमंडल दल की बैठक में samajwadiparty के लगभग सभी विधायकों को न्योता दिया गया है।
जी
और बात करें तो कल से विधानसभा का सत्र शुरू हो रहा है तो samajwadiparty के पास लगभग 111 विधायक हैं और साथ ही RLD के 7 विधायक हैं। तो संयुक्त रूप से कल विधानसभा में कैसे हम सत्ता की सरकार यानी कि भारतीय जनता पार्टी को कैसे हम घेरेंगे, इसको लेकर akhileshyadav और पार्टी के तमाम वरिष्ठ जो पदाधिकारी हैं और वो कहीं ना कहीं मंथन करेंगे विधायकों के साथ।
जी
अगर देखा जाए मयूरी तो इस बार का विधानसभा सत्र काफी दिलचस्प माना जा रहा होगा क्योंकि इस बार akhileshyadav
विवांशु, अगर देखा जाए तो सबसे बड़ा मुद्दा महंगाई है, रोजगार को लेकर है और रामचरितमानस को लेकर जिस तरह से विवादित टिप्पणियां की जा रही हैं, क्या इस मुद्दे पर भी बात हो सकती है, मंथन हो सकता है?
जी, निश्चित तौर पे अगर बात करें तो तमाम जो ज्वलनशील मुद्दे हैं उन पे बात होगी, महंगाई पे बात होगी, रोजगार पे बात होगी, साथ ही ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट में सरकार के जो दावे हैं कि हम 34 लाख करोड़ का निवेश ले आए हैं, MOU कितने जमीन पर उतरते हैं, इसको लेकर कहीं ना कहीं samajwadiparty सरकार से सवाल पूछने का काम करेगी।
जी जी
वहीं अगर बात की जाए तो इस बार के कार्रवाई में देखने वाली बात ये होगी कि जहां अखिलेश अलग थलग विधानसभा में नजर आते थे, उनके साथ उनके चाचा शिवपाल यादव उनके कंधे को मजबूत करते हुए नजर आएंगे। आपको बताया कि नेता प्रतिपक्ष akhileshyadav के साथ अगर देखें तो तमाम वो वरिष्ठ नेता आज मौजूद होंगे विधानमंडल की बैठक में। अब देखने वाली बात ये होगी कि 1:30 बजे इस बैठक में तमाम जो विधायक हैं, जो पार्टी के अभी हाल फिलहाल में विधानसभा चुनाव में जीत कर आए हैं, वो भी आएंगे और बैठकर चर्चा की जाएगी कि सरकार को हम कैसे घेरें। अब देखने वाली बात ये होगी कि कल सदन की कार्रवाई चलती है और samajwadiparty किन मुद्दों को लेकर सरकार पर निशाना साधती है।
जी
वहीं अगर बात की जाए तो अगर मयूरी, हाल फिलहाल में रामचरितमानस प्रदेश के अंदर में ज्वलनशील मुद्दा है और samajwadiparty के महासचिव स्वामी प्रसाद मौर्य कहीं ना कहीं देखें तो उनके बयानों के बाद तमाम नेता इस पर अपने कटाक्ष इस पर रखे, अपनी इस पे कहीं ना कहीं इस बयान का एक जवाब दिए।
जी
उसको देखा जा सकता है कि मुख्यमंत्री या तमाम मंत्रीगण के तरफ से क्या बातें कही जाती हैं।
जी
और वहीं देखने वाली बात ये होगी कि जहां samajwadiparty तमाम जो प्रदेश के मुद्दे हैं उनको लेकर बात करेगी तो सरकार कैसे उसको डिफेंड करती है।
विवांशु, जिस तरह से विपक्षी पार्टियां सरकार को घेरने की पूरी तैयारी कर रही हैं, मंथन करने के लिए बैठक बुलाई है, तो सरकार कितना तैयार है अपना पक्ष रखने के लिए?
जी बिल्कुल, आपको बता दें कि मयूरी, आज कल विधानसभा के बजट सत्र से पहले जो तमाम नेता हैं भारतीय जनता पार्टी के, उनके साथ आज सतीश महाना यानी कि सभापति महोदय की तरफ से एक सर्वदलीय बैठक बुलाई गई है।
जी जी
इस बैठक में ये भी तय की जाएगी कि सदन की कार्रवाई में कि किस तरह से चलेगी, शेड्यूलिंग आएगी। साथ ही भारतीय जनता पार्टी के तमाम पदाधिकारी भी कल सदन की कार्रवाई से पहले एक बैठक करेंगे जो अभी सूचना के आधार पे है। तो देखने वाली बात होगी कि अगर बैठक होती है तो कैसे सदन में सरकार के पक्ष को मजबूती से रखने के लिए क्या रणनीति बनाई जाती है, ये देखने वाली बात होगी।
जी जी धन्यवाद विवांशु तमाम जानकारियों के लिए। चोरों के हौसले बुलंद हुए हैं। बुलंदशहर से बड़ी खबर सामने आ रही है। लाखों के आभूषण और नकदी पर हाथ साफ किया है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, चोरी की घटना को अंजाम दिया गया है। गेट काटकर घर में घुसे चोरों ने वारदात को अंजाम दिया है। घटना के वक्त शादी समारोह में परिवार गया हुआ था।
घटनास्थल का मुआयना कर बारीकी से जांच में जुटी पुलिस। खुर्जा नगर कोतवाली क्षेत्र के गांव मुंडा खेड़ा का पूरा मामला बताया जा रहा है। शिव बारात निकलने के दौरान मारपीट का मामला सामने आया है। चंदौली से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। मारपीट के दौरान एक युवक गंभीर रूप से घायल हुआ है। गंभीर हालत में युवक को अस्पताल भेजा गया। परिजनों ने कई लोगों के खिलाफ पुलिस थाने में तहरीर दी है। सकलडीहा कोतवाली क्षेत्र के तेनुवट गांव का पूरा मामला है।
आज थाना सकलडीहा अंतर्गत देर शाम जब शिव बारात महाकालेश्वर मंदिर जा रही थी, उस एक शिव बारात के अंदर एक लड़के के साथ मारपीट की गई है, जिसका नाम देवाशीष पांडे है। देवाशीष पांडे के साथ दो लड़कों द्वारा मारपीट की गई, जिसमें लल्लू यादव सन ऑफ लाल बहादुर यादव और रवि यादव सन ऑफ देवेंद्र यादव के द्वारा मारपीट की गई है देवाशीष पांडे के साथ। इसमें जाति भाव की धारणा को देखते हुए इनके साथ मारपीट की गई है। ये देवाशीष पांडे शिव बारात में शामिल होना चाहते थे और इनको देखते इनके साथ मारपीट की गई है। इसमें अभियोग पंजीकृत किया गया है गंभीर धाराओं के अंदर और 5 टीमों को लगाया गया।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।